नमस्कार, आप देख रहे हैं NBC 24 मैं हूं आदेशपुरी। बिहार में योजना agnipath को लेकर पिछले चार पाँच दिनों के उपद्रव के बाद आपको बता दें कि बिहार की सुशासन की सरकार जागी है और अब जो है फोटो जारी किए जा रहे हैं। जो उत्पात मचा वो तो मचा ही, अब उत्पातियों के फोटो जारी किए जा रहे हैं। आपको बता दें कि कल जो है पालीगंज इलाके में जम के बवाल हुआ। तरेगना रेलवे स्टेशन पर आ, काफ़ी क्षति पहुंचाई गई, आगजनी की गई, सरकारी वाहनों में तोड़फोड़ की गई और कई पुलिसकर्मी भी इसकी चपेट में आए। इसके बाद जो है 40 उपद्रव करने वाले लोगों की फ़ोटो जारी की गई है, जिसे आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। ये लोग जो हैं शामिल थे उपद्रव में। और सबसे बड़ी बात आपको बता दें कि मात्र 40 लोगों की फ़ोटो जो है अभी तक जारी किया गया है, जबकि संख्या हजारों में बताई जा रही है, जिनके द्वारा पालीगंज जो इलाका है वहाँ पर उपद्रव किया गया। आपको बता दें कि पटना के पालीगंज पुलिस ने 40 उपद्रवियों की फोटो जारी की है। पुलिस का दावा है कि जारी किए गए फोटो में वो यु वो युवक हैं जिन्होंने सरकारी गाड़ी में आग लगाने, थाना में घुसकर तोड़फोड़ करने और सरकारी काम में बाधा पहुंचाने का काम किया। पालीगंज पुलिस अनुमंडल के पदाधिकारी हैं अवधेश दीक्षित। उन्होंने ग्रामीणों से आग्रह किया है कि सभी लोग मिलकर वैसे युवकों का विरोध करें जिन्होंने सरकारी संपत्ति का नुकसान किया है। आपको बता दें कि 17 तारीख को हिंसक हुए छात्रों ने थाना में घुसकर जम के तोड़फोड़ किया, थाना के सरकारी गाड़ी में आग लगा दी और बाजार में सड़क जाम कर उग्र प्रदर्शन किए गए। इससे सरकार की लाखों रुपए की क्षति हुई है। तो इसको लेकर जो है वो फोटो जारी किया गया है। और लेकिन अफसोस की बात है कि बिहार में प्रदर्शन लगभग 20-22 जिलों में हुए और फोटो केवल पटना के पालीगंज में ही जारी किया जा रहा है। यानी कि जो उपद्रव हुआ उस उपद्रव को में जो भी शामिल थे, जिन्होंने सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाया, उसको लेकर पूरे बिहार में कार्रवाई चलनी चाहिए थी। और आपको बता दें कि बड़ा ही दुर्भाग्य का बात है कि जिस राज्य के मुखिया ये दावा करते हैं कि लॉ एंड ऑर्डर उनका यूएसपी है, यानी कि सरकार जो है उसका प्रमुख स्तंभ लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन रखना है, और उन्हीं के राज्य में चार पाँच दिनों तक ये तांडव चलता रहा। कहने का मतलब है कि अगर सरकार ने कोई गलत नियम बनाया है तो युवाओं को कम से कम इतना कॉन्फिडेंस में लेना चाहिए कि वो आगजनी ना करे, ट्रेनों में आग ना लगाएं, तोड़फोड़ ना करे, सड़क जाम ना करे, बल्कि उन्हें कॉन्फिडेंस में इतना भी लेना चाहिए कि यहाँ पर कानून का राज है और, और आप अगर ऐसा करेंगे तो बच नहीं पाएंगे। लेकिन ऐसा कुछ भी बिहार में नहीं हुआ और जम के सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाया गया। इसकी जद में लाखों लोग आए जो भयभीत रहें, जो अपनी यात्रा के दौरान परेशान रहें, स्टेशनों पर बहुत समय तक इंतजार करते रहें, उनकी ट्रेनें फूंक दी गई, दहशत के माहौल में रहें वो। तो कहा जाए तो बिहार एक सुशासन का राज्य का होने का दावा किया जाता है, लेकिन यहाँ पर जो पिछले चार पाँच दिनों से जो घटनाएं घटी उसके सामने पुलिस पूरी तरह से बेबस नजर आई और उपद्रव करने वाले लोग जो हैं वो उपद्रव करते रहे। और सबसे बड़ा दुर्भाग्य तो बीजेपी नेताओं के साथ जुड़ा हुआ है कि उनके घरों पर हमले किए गए, उनके कार्यालयों में हमले किए गए। उनका स्थिति ऐसा बन गया है अभी कि वो अपनी पार्टी का झंडा नहीं लगा सकते हैं अपने भवन के ऊपर, अपनी गाड़ियों के ऊपर। और उनकी सुरक्षा जो है, हालांकि आपको बताएं कि बारह लोगों को वाई कैटेगरी का सुरक्षा दे दिया गया है, वो केंद्र सरकार ने दिया है, लेकिन कितने हजारों कार्यकर्ता हैं, मंत्री हैं, विधायक हैं, जिनको अभी भी डर लगा हुआ है कि कहीं उनके साथ उपद्रवी जो है गलत व्यवहार न करें। तो बिहार सरकार को समय रहते कार्रवाई करनी चाहिए थी और अभी जो फोटो जारी किया जा रहा है तो हम आशा करेंगे कि इन सभी पर कार्रवाई ईमानदारी से किया जाए। इनको, इन पर कार्रवाई करते समय ये ना देखा जाए कि ये किस जाति से आते हैं, किस क्षेत्र से आते हैं और किनका इलाका है, क्योंकि अगर बिहार में सही मायने में सुशासन का राज स्थापित करना है तो कानून सबके लिए बराबर होना चाहिए और सबको ये पता होना चाहिए कि अगर आप कानून या फिर लॉ एंड ऑर्डर को बिगाड़ने का कोशिश करेंगे, उसके साथ खिलवाड़ करेंगे तो आपको दंड मिलेगा ही मिलेगा। तो देखने वाली बात है कि आगे क्या कार्रवाई होती है और अन्य जिलों में क्या कार्रवाई होती है। लेकिन आपको बताएं कि छात्र जो हैं नाराज़ अभी भी चल रहे हैं, तो सरकार को पुनर्विचार जरूर करना चाहिए अपने agnipath योजना को लेकर, वरना ये जो अग्नि जो युवाओं के सीने में धधक रही है, भले ही अभी शांत हो जाए लेकिन वो खत्म नहीं होगी और वो समय समय पर प्रकट हो सकता है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।